नमस्कार, आप देख रहे हैं AIPPA यानी कि All India Progressive Politics Association, वो मंच जहां हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति की, उन मुद्दों की जो जनसरोकार से जुड़े हैं, वो मुद्दे जो देश में प्रगति की बात करेंगे। और आज इन्हीं मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नितिन सिंघल जी। स्वागत है सर आपका। सर सबसे पहले हमारे दर्शकों को अपना परिचय दें।
मैं नितिन, मेरा नाम नितिन सिंघल है, मैं नगर कार्य समिति सदस्य हूँ भारतीय जनता युवा मोर्चा में, और अपने क्षेत्र में समाज सेवा का भी मैंने दायित्व लिया हुआ है। और इसके अलावा मैं छोटे छोटे बच्चे जो ज़रूरतमंद हैं, माता बहन हैं, सबकी समय समय पर मैं सेवा करता रहता हूँ। जैसे कच्चा राशन वगैरह वितरित कराते रहते हैं या फिर उनको कुछ पढ़ने लिखने की सामग्री वगैरह समय समय पर उपलब्ध कराते रहते हैं, ताकि हमारा बच्चा जो है, हम लोग के जो भी छोटे छोटे बच्चे हैं, भाई बहन हैं, सब पढ़ लिख करके कुछ आगे देश के लिए सेवा करें।
धन्यवाद सर। तो सर जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक ऐसा मंच है जहाँ पे हम progressive politics को बढ़ावा देना चाहते हैं, हम उन लोगों के विचारों को आगे लाना चाहते हैं जो इसकी बात करते हैं। तो सर जिस तरह की राजनीति इस समय देश में हो रही है उससे आप कितना संतुष्ट हैं या उसमें क्या बदलाव देखते हैं?
राजनीति जो देश में हो रही है वो तो ठीक है, राजनीति होनी चाहिए और देश में ही राजनीति होनी चाहिए, लेकिन राजनीति <clears throat> जो है अहम मुद्दे से भटके ना, सबसे बड़ी बात ये होनी चाहिए। राजनीति में चाहिए कि किस तरह से देश को विकास किया जाए, प्रदेश क्षेत्र का विकास हो, अपने क्षेत्र में प्रदेश की जो भी समस्याएं हैं सभी जनता जनार्दन से जो भी हमारे गणमान्य उनको मिलना चाहिए, समय समय पर उनकी सुविधा, उनको जो भी तकलीफ़ है उनकी दुख दूर करने चाहिए उनके, और क्षेत्र में समाज में रह करके कार्य करने चाहिए।
जैसे सर आपने बोला कि क्षेत्र के जो मुद्दे होते हैं उनको सॉल्व करना चाहिए, तो देखा यह जाता है कि जब भी चुनाव आने वाले होते हैं उस समय कोई ना कोई एक राष्ट्रीय भावनात्मक मुद्दा उठ जाता है और जो क्षेत्र के मुद्दे होते हैं वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। तो इसका दोषी आप किसको मानते हैं? जनता है जो अपने मुद्दों से भूल जाती है, भटक जाती है, या फिर राजनीतिक पार्टियाँ जो उन्हें भटका देती हैं?
देखिए, इसमें तो हम आपको यही बताना चाहेंगे कि कुछ राजनीतिक पार्टी का भी दोष है कि भाई जब क्षेत्र में समस्या समय समय पे वो लोग नहीं जाते हैं, ना ही क्षेत्र की जनता से मिलते हैं, उनको जाना चाहिए, मिलना चाहिए और कार्य करने चाहिए बराबर, जो नहीं हो पा रहे। और जब चुनाव आते तब सब आते हैं और सब लोग कहते हैं भाई वोट चाहिए, तो वोट बैंक की राजनीति होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन वोट बैंक के अलावा भी क्षेत्र की समस्या, प्रदेश की समस्या या फिर देश की समस्या जो भी है उसको सुलझाना चाहिए, समस्या का समाधान होना चाहिए, यही मैं मानता हूँ।
अगर हम पार्टियों की बात करें, कहने को तो हर पार्टी अपने आप को लोकतांत्रिक कहती है, पर क्या अगर हम ज़मीनी स्तर की बात करें, क्या ये पार्टी एक्चुअल में लोकतांत्रिक होती हैं?
एक्चुअल में लोकतांत्रिक देखिए वही होता है जो देश की सेवा करता चले और अपने जो भी मुद्दे हैं उनसे ना भटके, देश की अखंडता, एकता, इसी को ही विचार में रख करके पार्टी विशेष जो भी है आगे बढ़े, यही एक मेन उद्देश्य होता है।
जैसे कि आप बच्चों के लिए भी काम करते हैं, आपने बताया आप उन्हें शिक्षा का सामान देते हैं, तो आपको क्या लगता है कि बच्चों की शिक्षा स्तर हम किस तरह से अपने देश में बढ़ा सकते हैं? क्योंकि कहने को तो हम लोग विश्वगुरु, हम बोलते हैं कि हम विश्वगुरु की रेस में हैं, हमारा देश आगे बढ़ेगा, लेकिन जब तक अगर हमारे देश के जो युवा हैं, जो बच्चे हैं, उन्हीं को अगर हम आगे नहीं बढ़ा पाएंगे तो कैसे बढ़ेगा? तो इसके लिए आपको क्या लगता है कि बच्चों के लिए अभी हमें सरकार को कैसी ऐसी कौन सी नीतियाँ लानी चाहिए जिससे बच्चों का विकास हो सके?
देखिए, नीतियों में ये है कि जैसे अपने बच्चे, जो भी छोटे छोटे बच्चे, माताएं बहनें हैं, सबको जा जा कर के समय समय पे उनको उन, उनसे मिलना चाहिए, और जगह कुछ कुछ गुट में हम लोग जैसे कुछ समाज सेवी हैं या हमारे भाई हैं, सब लोग को एक गुट बना लें, उसमें जा जा कर के कहीं मलिन बस्ती है, कहीं पर जहाँ छोटे छोटे परिवार रह रहे हैं, वहाँ पर जा कर के मिलें, बच्चों से मिलें, बच्चों को आवश्यक सामग्री उनको दें, उनको अपने देश के बारे में बताएं। प्रधानमंत्री मोदी जी, हमारे uttar pradesh के मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ महाराज जी, सभी के बारे में बताएं और क्या वो कार्य कर रहे हैं उनके बारे में भी उनको जानकारी मिलती रहे। इससे मैं समझता हूँ कि देश का विकास भी होगा और बच्चों का विकास भी होगा।
सर, कोरोना की हम तीसरी लहर आ चुकी है, दो लहर में हमने देख लिया कितना नुकसान हुआ, क्या हुआ, चिकित्सा व्यवस्था कैसी रही।
जी जी।
अब इस बार की लहर के लिए आपको कितना लगता है कि हमारी सरकार कितना तैयार है या हमारी चिकित्सा व्यवस्था कितना तैयार है इस लहर से लड़ने के लिए?
इस, इस बार की जो लहर है, वैसे तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि पूरे देश में जो ओमिक्रॉन वायरस जैसी खतरनाक एक बीमारी और वायरस चल रहा है, उससे सारे ही अपने 130 करोड़ भारतीयों की जनता, जो भारतीय अपनी जनता है, सभी की हम लोग सुरक्षा करें, रक्षा करें और भगवान से यही दुआ करते कि कभी इस तरह का वायरस ना आए देश में, ना किसी विदेश में आए और भगवान सबकी रक्षा करें। बाकी चिकित्सा को लेकर के हम ये कहना चाहते हैं, चिकित्सा को लेकर के यहाँ पर प्रणाली मजबूत है माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और uttar pradesh के जो हमारे मुख्य मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में यहाँ पर चिकित्सा प्रणाली को बहुत मजबूत किया गया है, पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर किया गया है। सब जगह ऑक्सीजन प्लांट्स लग चुके हैं और जो भी वायरस या कोई बीमारी है उससे लड़ने के लिए पूर्ण तरीके से सारी चिकित्सा प्रणाली सक्षम है।
अगर हम uttar pradesh की बात करें तो इस बार आपको क्या लगता है कि कौन से मुद्दे हैं जिनको हाईलाइट होने की ज़रूरत है चुनाव में, ताकि जब लोग वोट करने जाएं तो वो इन मुद्दों को सोचें, समझें और अपने वोट का सही इस्तेमाल कर सकें?
सबसे ज़्यादा तो ये रहता है कि देखिए, एक तो जातवाद का वोट ना हो, और जातवाद का वोट नहीं होगा तो सभी जितनी भी प्रकार की जातियाँ हैं, हम लोग ये सोच के वोट करें कि भाई हमें किसी एक अपने प्रतिनिधि को चुनना है जनसेवा के लिए और आपको कोई दिक्कत ना हो। तो उसमें क्या है कि अगर हम जनता को भी यही सोचना चाहिए कि भाई अगर कोई इनके मुद्दे हैं तो वो जाकर के अपने जनप्रतिनिधियों से मिले जिनको हम लोग चुनते हैं। जैसे सड़क है, नाली का मुद्दा है, कोई भी दिक्कत है, आवास से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उनसे जाके मिले, उनको पत्र दे के आए अपना, और उसी आधार पे ही आगे वोट वो लोग तय करें जनप्रतिनिधियों के लिए कि किस तरह से उनको वोट देना है और कैसे उनको जिताना है।
अगर हम युवाओं की बात करें, प्रदेश में युवाओं की अगर हम बात करें तो आपको क्या लगता है कि युवाओं की अभी सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत है, हमारे प्रदेश के युवाओं को अभी क्या चाहिए?
यही मुद्दे होते हैं। प्रदेश के युवाओं को एक अच्छी सरकार का जनप्रतिनिधि चाहिए और रोजगार की व्यवस्था को और मजबूत और सुदृढ़ किया जाए, इसकी और भी जो है सरकार को देखना चाहिए और युवाओं को भी इससे प्रेरणा लेनी चाहिए। वैसे युवाओं के लिए हमारी सरकार ने बहुत ज़्यादा रोज़गार मेला वगैरह जैसे आयोजित किए हैं, उस पर भी रोज़गार मेले से भी कई लाख युवाओं को नौकरियाँ मिली हैं और आगे भी मिलती रहेंगी।
धन्यवाद सर। तो ये थे सिंघल जी, जिनसे बात करके बहुत अच्छा लगा। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।